राजनीती की हलचल से लेकर अब तैसील लाग जनपत के हर गाउं की खबर को लेकर पर समय जगत एक संदेश पूरा देश एक आगास सच दिखाने का हम है आपकी आवाद जबलपुर सांसद राकेश सिंग के भाजपा प्रदेश अदिक्ष बनने के बाद राजश शासन ने उनके लिए एक बंगला आवंटित किया था उसके बाद से ही बंगले की साथ सज्जा की जा रही थी शांदार बंगला सज पाता इसके पहले ही प्रदेश में उनकी पार्टी का राजपार्ट खिसक गया हालत ये है कि पिछले कई दिनों से इस बंगले में पीडव्यूडी ने भी साथ सज्जा का काम रोक दिया है अब तै नहीं है कि राजज सरकार इस बंगले को राकेश सिंग को देगी या किसी और नए मंतरी को भाशपा हाई कमान ने 18 अप्रेल को राकेश सिंग को प्रदीश भाशपा की कमान सौपी थी उन्होंने चोहतर बंगला शेत्र में अपने लिए बी सत्रा नंबर का बंगला पसंद किया था पिछले छे महिने से लोग निर्मान विभाग राकेश सिंग की इच्छा अनुसार इस बंगले में निर्मान कार्य और सजावट का काम कर रहा था चुनाव आचार सहेता लगने के बाद वो काम धीमा पड़ गया और प्रदेश उसे भाजपा सरकार जाने के बाद इस बंगले में निर्मान और सजावट का काम पूरी तरह से रोग दिया गया लोग निर्मान विभाग के सूत्रों का ये कहना है कि पिछले छे महिनों से इस बंगले में लाखों रुपे का काम हो चुका है इस काम को लेकर ठेकेदार और अधिकारी भी इसलिए परिशान है कि कई कार्यों की वित्ती सुईकृती भी नहीं मिली थी बोपाल से मयंग शुकला किरपो